नमस्कार दोस्तों, आपका अपने channel baby care with fun में आपका स्वागत है। तो डियर पेरेंट्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बच्चे को बार-बार हिचकी क्यों आती है, बच्चे को बार-बार हिचकी आना कैसा होता है, क्या बच्चे को बार-बार हिचकी आना चिंता का विषय है या फिर बच्चे को बार-बार हिचकी आना किसी अच्छी या बुरी खबर आने का संकेत होता है। तो आइए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए फ्रेंड्स, बच्चा अपनी माँ के गर्भ से ही बच्चा हिचकी लेना सीख जाता है। बच्चे का बार-बार हिचकी लेना कोई भी चिंता का विषय नहीं है। कई बार बच्चा ज़्यादा फीड करने की वजह से बच्चे को बार-बार हिचकी आती है। बच्चे का पेट फूलने के कारण बच्चे को बार-बार हिचकी आती रहती है। लेकिन जो हमारी दादी नानी बोलती थी, वो बोलती थी कि बच्चा को कोई याद कर रहा होता है तो उस वजह से बच्चे को हिचकी आती है। बच्चे को हिचकी आने के दो कारण होते हैं। पहला है कि बच्चे के पेट में गैस बनने के कारण भी बच्चा हिचकी ले सकता है। सेकंड होता है कि बच्चे को कोई याद कर रहा होता है तो इस वजह से भी बच्चे के पे जो पेट में होता है वो हिचकी आना बच्चे को शुरू हो जाती है। साथ ही साथ आप जानेंगे कि बच्चे का हिचकी लेना बहुत ही अच्छा माना जाता है। बच्चे का हिचकी लेना माता-पिता के लिए काफ़ी ज़्यादा लक्की साबित होता है। अगर बच्चा अचानक से बार-बार हिचकी लेना शुरू कर दे तो समझ जाइए कि माता-पिता को अचानक से कहीं से धन में धन की प्राप्ति होने वाली है, उनकी चिंताओं का निवारण होने वाला है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। चैनल पर नहीं है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और अपनी राय भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर देना। मैं आपके सभी कमेंट के रिप्लाई करने की कोशिश करूँगी। Thank you for watching this video. Bye bye दोस्तों।